हेलो दोस्तों, स्टडी Glows में आपका स्वागत है। तो आज हम national park सीरीज की आखिरी लेक्चर लेके आए हैं और आज ये national park की सीरीज खत्म हो जाएगी और आखिरी दो स्टेट हमारी बची हुई है जो है Odisha और west bengal. तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो Odisha के national park देखेंगे। सबसे पहले है भितरकनिका national park. सबसे पहले आप इसका मैप देखिए, ये देखिए, ये है भितरकनिका national park, ठीक है, और ये Odisha में है, केंद्रापाड़ा डिस्ट्रिक्ट में ये national park है, ठीक है। और इसकी लेंथ जो है वो 145 किलोमीटर में ये फैला हुआ है। तो भितरकनिका national park जो है 145 किलोमीटर में फैला हुआ है और ये केंद्रापाड़ा डिस्ट्रिक्ट Odisha में है, ये है Odisha. तो अब देखते हैं भितरकनिका national park 145 किलोमीटर में फैला हुआ है और केंद्रापाड़ा डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है Odisha में। इसको national park के तौर पे लोकेट किया, डेजिग्नेट किया गया था 16 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे में और स्टेटस जो है रामसर साइट भी है ये, ठीक है। और रामसर साइट का स्टेटस जो है इसको 19 अगस्त 2002 में मिला था। तो national park जो है ये बना था 1998 में और एरिया जो है ये सेकंड रामसर साइट है Odisha की चिलिका लेक के बाद, ठीक है। तो ये सेकंड रामसर साइट है Odisha की चिलिका लेक के बाद और इसको सराउंड करता है भितरकनिका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो स्प्रेड है कम से कम 672 किलोमीटर में ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी स्प्रेड है। देखिए national park and wildlife sanctuary जो है ब्राह्मणी, बैतरणी, धामरा, पाठशाला नदियों से घिरा हुआ है। यह कई मैंग्रोव प्रजातियों की मेजबानी करता है और भारत में दूसरा सबसे बड़ा मैंग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र है, ठीक है दोस्तों। अब आगे हमने मैप देख चुके हैं। अब इस पार्क में आपको सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल देखने को मिलेगा, इंडियन पाइथन देखने को मिलेगा, king cobra, black ibis, darters और भी बहुत सारे आपको यहाँ पे वेजिटेशन देखने को मिलेगा। अब हम देखेंगे simlipal national park. देखिए सबसे पहले आप इसका मैप देखिए, ये है simlipal national park, ठीक है। ये मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है जो कि है Odisha में और ये टाइगर रिजर्व भी है और इसका ये 2750 किलोमीटर में फैला हुआ है, ठीक है। तो ये टाइगर रिजर्व भी है जो कि लोकेटेड है मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में जो कि है Odisha में। ये देखिए ये टाइगर रिजर्व भी है और national park भी है जो कि लोकेटेड है मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में और 2750 किलोमीटर में फैला हुआ है। और ये पार्ट है मयूरभंज एलिफेंट रिजर्व का भी जो इंक्लूड करता है तीन प्रोटेक्टेड एरियाज। एक है सिमलीपाल टाइगर रिजर्व, दूसरा है हथगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और तीसरा है कुलडीहा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। देखिए simlipal national park क्षेत्र में उगने वाले लाल रेशमी कपास के पेड़ों के बहुतायत से इसका नाम है, ठीक है। और ये सेवन लार्जेस्ट national park है इंडिया का। मैप हम देख चुके हैं इसका। अब इस पार्क में आपको बंगाल टाइगर, एशियन एलिफेंट, गौर, चौसिंघा, ये सब आपको एनिमल्स देखने को मिलेंगे और ब्यूटीफुल फॉल्स भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, जैसे कि जोरंडा एंड बारे हिपानी फॉल्स, ठीक है। अब ये जोरांडा और बारे हिपानी फॉल्स जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये आप आराम से उसको, ये इंपॉर्टेंट है, ये अपने नोटबुक में आप कवर कर लेना इसको।
और ये प्रोटेक्टेड एरिया है जो कि पार्ट है यूनेस्को की world network of biosphere reserve का ये पार्ट है 2009 से, ठीक है। तो यूनेस्को की वर्ल्ड नेटवर्क बायोस्फीयर रिजर्व का भी ये पार्ट है 2009 से, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ट्रॉपिकल मॉइस्ट ब्रॉडलीफ फॉरेस्ट देखने को मिलेगा, ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट देखने को मिलेगा, साथ ही में आपको dry deciduous hill forest, high level साल फॉरेस्ट भी देखने को मिलेगा। एनिमल्स यहाँ पे Asian elephant, sambar, barking deer, gaur, jungle cat, wild boar, chausingha, giant squirrel और कॉमन लंगूर, ये सब देखने में, ये एनिमल्स आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगे। बर्ड्स आपको red jungle fowl, hill myna, peafowl, Alexandrine parakeet, crested serpent eagle, ये सब कॉमन बर्ड्स है जो वहाँ पे देखने को मिलेंगी। उसके साथ ही आपको grey hornbill, Indian pied hornbill, Malabar pied hornbill और इंडियन ट्रोगॉन, ये सब भी आपको यहाँ पे बर्ड्स देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो ये दोस्तों हमने simlipal national park के बारे में देखा। अब हम देखेंगे west bengal के national park के बारे में। पहला है हमारा गोरुमरा national park. ये है गोरुमरा national park. सबसे पहले मैप देखिए, ये है गोरुमरा national park, ये west bengal में लोकेटेड है और ये डोर रीजन में लोकेटेड है, हिमालय, हिमालयन फुटहिल्स में, ठीक है। और इस national park में आपको इंडियन राइनोसोरस की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा देखने को मिलेगी गोरुमरा national park में। तो ये देखिए गोरुमरा national park है, ये west bengal में लोकेटेड है, डोर रीजन में लोकेटेड है, हिमालयन फुटहिल्स में, और ये मीडियम साइज्ड पार्क है। ग्रासलैंड और फॉरेस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। और ये इंडियन राइनोसोरस की पॉपुलेशन के लिए national park जो है जाना जाता है। देखिए इस पार्क को जितने भी हमारे यहाँ प्रोटेक्टेड एरियाज हैं उसमें से सबसे बेस्ट national park को डिक्लेयर किया गया था ministry of environment and forest के द्वारा 2009 में। हम लोग इसका मैप देख चुके हैं। अब इस national park में आपको साल forest, teak, rain tree, bombax ये सब देखने को मिलेंगे। एनिमल्स देखिए, स्लॉथ बियर, चीतल, sambar deer, small herbivorous इसमें आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि barking deer, hog deer, hispid, hare etcetera, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत जानवर देखने को मिलेंगे, इतने जानवर याद तो रख नहीं पाओगे यार, ठीक है, इतना ही याद कर लो बहुत ज्यादा है। <laughs> बर्ड्स आपको scarlet minivet, sunbird, Asian paradise, fly catchers, spangled drongo, Indian hornbill, ठीक है, वुडपैकर, ये सब आपको इस पार्क में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो हमने देखा गोरुमरा national park. अब हम देखेंगे न्योरा वैली national park. देखिए न्योरा वैली national park जो है ये कलिम्पोंग डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, जो कि है west bengal में, ठीक है। तो ये कलिम्पोंग डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है जो कि है west bengal में, और इसको स्टैब्लिश किया था 1986 में, और इस, ये 88 किलोमीटर में फैला हुआ है ये national park, और ये रिचेस्ट बायोलॉजिकल जोन है एंटायर ईस्टर्न इंडिया में, ठीक है। और यहाँ पे आपको रेड पांडा की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा देखने को मिलेगी। एनिमल्स देखिए, Asiatic black bear, sloth bear, Asian golden cat, wild boar, leopard cat, goral, serow, barking deer, sambar deer, flying squirrel, tahr, red panda, clouded leopard, ये सब आपको यहाँ पे एनिमल्स देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे आपको tropical, sub tropical, sub temperate, temperate vegetative system, ये सब आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। फॉरेस्ट यहाँ पे आपको मिक्स्ड स्पीशीज देखने को मिलेंगी, जैसे कि rhododendron, bamboo, oak, fern, साल, ये सब आपको यहाँ पे फॉरेस्ट देखने को मिलेंगी, ठीक है। वैली जो अब इसमें यहाँ पे आपको ऑर्चिड्स की भी न्यूमरस स्पीशीज देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो ये national park की बहुत ज़्यादा या खूबसूरत होता है national park. जब अपना कोई बढ़िया जो आपको एग्जाम निकालना है उसको क्लियर करना, तो इन national park में जरूर विजिट करना। देखिए पढ़ाने में और वहाँ पे जाने में ना एक अलग ही मजा आती है। वहाँ पे जब जाओगे ना तो वहाँ पे फील करोगे, इतना अच्छा लगेगा वहाँ पे कि कोई कुछ कहने को नहीं है वो, ठीक है। बहुत ही खूबसूरत होते हैं हमारे national park, ठीक है। तो जब आप अपना एग्जाम निकाल लेना तो जरूर एक बार होके आना, बहुत मजा आएगी। अब हम देखेंगे सिंगालीला national park. देखिए ये है सिंगालीला national park, ये दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, जो कि है west bengal में, सिंगालीला रिज पे, ठीक है। तो ये दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। अब इसको डिटेल में जानते हैं। सिंगालीला national park जो है ये west bengal में लोकेटेड है। west bengal के दार्जिलिंग जिले में समुद्र तल से 7000 फीट से अधिक ऊंचाई पर स्थित सिंगालीला रिज पर स्थित है। फिर से बोल दे रहा हूँ, सिंगालीला राष्ट्रीय उद्यान भारत का एक राष्ट्रीय उद्यान है जो पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में समुद्र तल से 7000 फीट से अधिक की ऊंचाई पर स्थित सिंगालीला रिज पर स्थित है, ठीक है। उसके बाद और ये ट्रैकिंग रूट के लिए बहुत ज्यादा फेमस है, जो कि शुरू होता है संदाकफू से, ठीक है। तो ट्रैकिंग रूट के लिए बहुत ज्यादा फेमस है ये। अब मैमल्स देखिए, यहाँ पे आपको red panda, leopard cat, barking deer, yellow throated marten, wild boar, pangolin, ये सब आपको यहाँ पे मैमल्स देखने को मिलेंगे। उसके बाद आपको Himalayan black bear, leopard, clouded leopard, serow, ये सब भी आपको यहाँ पे जानवर देखने को मिलेंगे। बर्ड्स देखिए, Himalayan vulture, scarlet minivet, kalij pheasant, blood pheasant, satyr tragopan, brown and fulvous parrot bills, rufous vented tit, old world babblers भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। Fire tailed Myzornis, golden breasted fulvetta, ये सब आपको यहाँ पे बर्ड्स देखने को मिलेंगी। तो ये हमने देखा सिंगालीला national park. अब हम देखेंगे सुंदरबन national park. देखिए ये है सुंदरबन national park, ये बायोस्फीयर रिजर्व भी है और national park भी है, टाइगर रिजर्व भी है। ये west bengal में है, ठीक है, सुंदरबन national park. अब ये देखिए सुंदरबन national park जो है ये national park है जो टाइगर रिजर्व भी है, बायोस्फीयर रिजर्व भी है और national park भी है west bengal में, ठीक है। और ये गंगा डेल्टा पर सुंदर वन का हिस्सा है और बांग्लादेश में सुंदरबन रिजर्व फॉरेस्ट के निकट है, ठीक है। अब देखते हैं, देखिए डेल्टा जो है वो डेंसली कवर्ड है मैंग्रोव फॉरेस्ट से और one of the largest reserve है बंगाल टाइगर का। मैप हम देख चुके हैं, ये मैप है, ये west bengal में है, ठीक है, Sundarban tiger reserve national park और टाइगर रिजर्व भी है, बायोस्फीयर रिजर्व भी है। देखिए 4 मई 1994 में इसको national park के तौर पर डिक्लेयर किया गया था और ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का भी हिस्सा बना था 1997 में और ये रामसर साइट में भी डेजिग्नेट हुआ है 2019 में, ठीक है। 2019 में रामसर साइट पे भी डेजिग्नेट हुआ है, ठीक है। देखिए सुंदरबन का नाम जो है वो सुंदरी ट्री से पड़ा है, जो बहुत ही ज्यादा फेमस ट्री है इस एरिया में, ठीक है। और ये स्पेशल काइंड ऑफ मैंग्रोव, देखिए इसमें एक स्पेशल रूट है जिसका नाम है निमाटोफोर्स, ठीक है। तो स्पेशल रूट का नाम रखिए जिसका नाम है निमोटोफोर्स। अब हम आगे बढ़ते हैं, एनिमल्स देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपको royal Bengal tiger, Bengal tiger, fishing cats, leopard cat, macaques, wild boar, Indian grey mongoose, fox, jungle cat, flying fox, चीतल, ये सब आपको यहाँ पे सुंदरबन में देखने को मिलेंगे। कुछ एक्वाटिक एनिमल्स भी देखने को मिलेंगे जैसे कि saw fish, butterfish, electric rays, silver carp, star fish, common carp, horseshoe crabs, prawn, shrimps, Gangetic dolphins, skipping frogs, common toads, tree frogs, ये सब आपको यहाँ पे जानवर देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब हम देखेंगे जल्दापारा national park. देखिए ये जल्दापारा national park का मैप है, थोड़ा धुंधला है यार, ठीक है, बड़ी मुश्किल से मैप मिला था इसका, तो यही मैंने लगा दिया। ये जल्दापारा national park का मैप है, ये अलीपुर द्वार डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है ये national park, ईस्टर्न हिमालयाज के फुटहिल्स में, ठीक है। तो ये अलीपुर द्वार डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, west bengal में है, और ये 216 किलोमीटर में फैला हुआ है ये national park, ठीक है। तो ये है जलपारा national park. ये देखिए ये अलीपुर द्वार डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, ईस्टर्न हिमालयाज के फुटहिल्स में, ठीक है, west bengal में और तोरसा रिवर के तट पे। और ये जो है 216 किलोमीटर में ये national park फैला हुआ है। इसको सेंचुरी डिक्लेयर किया था 1941 में, ताकि अपने ग्रेट वैरायटी, मतलब यहाँ पे आपको एनिमल्स बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे, फ्लोरा फौना यहाँ पे बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा, उसी को प्रोटेक्ट करने के लिए। और इसके पास ही आपको गोरुमारा national park देखने को मिलेगा, जो कि अभी हमने डिस्कस किया था, इंडियन राइनोसोरस के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। ये इसका हम देख चुके हैं मैप। देखिए यहाँ पे आपको सवन्ना टाइप ऑफ फॉरेस्ट देखने को मिलेगा, टॉल एलिफेंट ग्रासेस के साथ, ठीक है। मेन अट्रैक्शन जो है यहाँ पे इंडियन वन हॉर्न राइनोसोरस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे लार्जेस्ट राइनोसोरस आपको मिलेंगे काजीरंगा के बाद। काजीरंगा national park कहाँ पे, आसाम में हमने डिस्कस किया था। और भी एनिमल्स आपको देखने को मिलेंगे जैसे कि Indian leopard, Indian elephant, sambar, barking deer, spotted deer, hog deer, wild boars, gaur, ठीक है। तो ये सब आपको जानवर देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे आपको बर्ड्स बहुत ज्यादा देखने को मिलेंगी, और ये उन फ्यू प्लेसेस में से है इंडिया में जहां पे आपको बंगाल फ्लोरिकॉन देखने को मिलेगा, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बंगाल फ्लोरिकॉन भी देखने को मिलेगा। अदर बर्ड्स यहाँ पे आपको और भी देखने को मिलेंगी जैसे कि crested eagle, Pallas fish eagle, shikra finch, weaver, jungle fowl, peafowl, partridge, lesser pied hornbill, pythons, monitor lizard, kraits, cobras, geckos, ठीक है। और एट स्पीशीज आपको फ्रेश वाटर टर्टल्स की भी देखने को मिलेगी। तो ये दोस्तों हमने west bengal के national park देखे। इसी के साथ हमारी national park की सीरीज जो है वो खत्म हो गई है। अगली सीरीज भी बहुत इंटरेस्टिंग आप लोग के लिए लेके आऊंगा, ठीक है, ताकि आपका कोई भी क्वेश्चंस अगर यूपीएससी या पीसीएस में आपसे पूछा जाता तो इन सारे टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस आपके मिस ना हो, ठीक है। और इसकी pdf जो है वो मैं सारे national park की कंबाइन करके आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, या तो टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगा, सिद्धांत सर के टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, नहीं तो आपको हमारी वेबसाइट है स्टडी Glows डॉट कॉम, वहां पे आपको इसका pdf जो है मिल जाएगा, पूरी कंबाइन करके आपको pdf प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। कल शाम तक आपको इसका pdf मिल जाएगा। तो यही दोस्तों लेक्चर था, अगली सीरीज के साथ हम बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।